आज हम पढ़ेंगे रासायनिक समीकरणों के बारे में। रासायनिक समीकरण क्या होते हैं? तो देखिए, ये आपको यहाँ बताया गया है कि जब हमने वो मैग्नीशियम रिबन को जलाया था तो उसे हम कैसे प्रदर्शित करेंगे। हम पूरा तो नहीं लिखेंगे कि मैग्नीशियम रिबन लिया, उसको साफ किया, उसको जलाया, ये वो किया, ठीक है। तो हम उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। देखिए, एक तरीका ये है कि हम लिखेंगे मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, ठीक है। ये वो पदार्थ हैं जो हमने अभिक्रिया करने के लिए लिए, इन्हें हम कहते हैं अभिकारक। क्या कहेंगे? अभिकारक। और ये अभिक्रिया होने के बाद क्या हुआ? पराबैंगनी किरणें निकली और जो मैग्नीशियम रिबन था वो क्या बन गया? राख बन गया। और हमने कहा कि ये सफ़ेद राख जो बनी है ये मैग्नीशियम ऑक्साइड की है। ये जो राख है ये क्या है? Magnesium oxide. तो ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है इसे हम कहेंगे, जो अभिक्रिया के बाद बन गया उसे कहेंगे उत्पाद। तो यहाँ ये दो नाम याद रखने हैं आपने, अभिकारक और उत्पाद। तो देखिए, इस अभिक्रिया में क्या हुआ, जब भी समीकरण लिखा जाएगा, समीकरण, हम बात कर रहे हैं रासायनिक अभिक्रियाओं को समीकरणों के रूप में लिखने की। तो समीकरण आपने बहुत सारे पढ़े हैं, आपने मैथमेटिक्स में भी पढ़े हैं, आज विज्ञान में हम पढ़ेंगे। तो समीकरण कैसे लिखना है, हमने बोला, हमने लिया मैग्नीशियम, ठीक है, और मैग्नीशियम को हमने जलाया तो उसकी अभिक्रिया किसके साथ हो रही है? जब भी किसी चीज़ को जलाते हैं उसकी अभिक्रिया किसके साथ होती है? ऑक्सीजन के साथ। तो ऑक्सीजन के साथ उसकी अभिक्रिया हमने की है और फिर एरो का निशान लगाएंगे कि अभिक्रिया हुई तो क्या बना हमारे पास? हमारे पास बना मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या बन गया? पाउडर बन गया एक, जो कि क्या है? मैग्नीशियम ऑक्साइड है, ठीक है। तो ये एक समीकरण हमने ऑक्साइड, ठीक है, ये ऑक्साइड है। तो इस प्रकार से समीकरण को हमने लिखा, लेकिन यह जो समीकरण है ये बहुत लंबा हो गया है, इसको हम और शॉर्ट में लिख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार के समीकरण को हम शब्द समीकरण कहते हैं। जो पहले हमने लिखा था इस समीकरण को हमने फार्मूले की फॉर्म में लिखा। देखिए, मैग्नीशियम का फार्मूला है एम जी प्लस ऑक्सीजन का फार्मूला होता है ओ टू, ठीक है। अब इसे एरो लगाएंगे और क्या बना, मैग्नीशियम ऑक्साइड का फार्मूला होता है एम जी ओ, ठीक है। तो ये हमारे पास समीकरण हमने लिख दिया, ठीक है। तो देखिए दोनों में क्या फ़र्क है। ये जो समीकरण है ये शब्द समीकरण है, शब्दों के रूप में है, और ये फार्मूलों के रूप में है। तो जो समीकरण है इसे कहेंगे हम रासायनिक समीकरण, ठीक है।
तो इसको हम बोलेंगे रासायनिक समीकरण, ठीक है। अब रासायनिक समीकरण को परिभाषित करते हैं। क्या होता है रासायनिक समीकरण? जब हम, अच्छा पहले ये हमने एक और बात कही थी, उसको नोट कर लो कि इस तरफ जो लिखे जाते हैं, ये जो आपने इस तरफ लिखे हैं ये क्या है, इनको हमने बोला है अभिकारक। क्या बोला है? अभिकारक। और हमने देखा कि ये किस तरफ लिखे गए हैं, लेफ्ट हैंड साइड में, बाईं ओर। तो बाईं ओर क्या लिखे जाते हैं? अभिकारक। और अभिकारक कितने हैं? एक मैग्नीशियम रिबन लिया है हमने, एक ऑक्सीजन के साथ इसकी अभिक्रिया, तो दो अभिकारक हैं। तो अभिकारक जब दो या दो से अधिक हो जाएं तो उनके बीच में प्लस का निशान लगाया जाता है, याद रहे, अभिकारकों के बीच में प्लस का निशान लगाया जाता है। और अभिक्रिया कर होने के बाद जो बनता है वो होता है उत्पाद। और उत्पाद में भी ऐसा ही हम करेंगे, अगर उत्पाद दो या दो से अधिक हों तो उनके बीच भी प्लस का निशान लगाया जाता है। यहाँ पर एक ही उत्पाद है इसलिए हम कहाँ प्लस लगाएंगे, देखो इनके बीच में प्लस लगा है, यहाँ अकेला ही उत्पाद है इसलिए कोई प्लस नहीं लगेगा। अगर मान लो कुछ और बनता तो प्लस लगा के उस दूसरे उत्पाद का नाम लिखना था हमने, ठीक है, फार्मूला लिखना था। तो अभिकारक हैं बाईं ओर और दाईं ओर उत्पाद लिखे जाते हैं। और अभिकारक और उत्पाद के बीच में क्या लगाया है मैंने, ये निशान लगाया है, ये तीर का निशान लगाया है। तो अभिकारक जब अभिक्रिया कर लेते हैं तो इस तरह से तीर का निशान लगाया जाता है। और तीर का निशान किस तरफ दिखाता है, ये तीर के निशान का हेड जो है, सिरा जो है, वो रासायनिक समीकरण की दिशा को बताता है, कि रासायनिक अभिक्रिया की दिशा को बताता है कि अभिक्रिया किस ओर हुई है, हुई है। ये हमने लिया है और ये बना है, ये बना है, देखिए ये बना है, ये तीर का निशान ये बता रहा है हमें। तो रासायनिक समीकरण क्या होता है, किसी रासायनिक अभिक्रिया को उसके सूत्रों के रूप में लिखना रासायनिक समीकरण कहलाता है। और बड़ा करना है इसको, रासायनिक समीकरण लिखने के लिए हमें बाईं ओर अभिकारक और दाईं ओर उत्पाद लिखे जाते हैं। यदि अभिकारक और उत्पाद दो या दो से अधिक हों तो उनके बीच में प्लस का निशान लगाया जाता है और अभिकारक और उत्पाद के बीच में एक तीर का निशान लगाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से रासायनिक समीकरण लिखे जाते हैं। एक और बात यहाँ पर आपने ध्यान में रखनी है, जब भी कोई रासायनिक समीकरण लिखा जाता है तो उसे संतुलित करना भी आवश्यक है। देखिए हमने लिखा था, हमने लिखा था M G magnesium plus O two oxygen, और एरो लगाकर हमने कहा अब हमारे पास बन रहा है एम जी ओ। हमने नाइन्थ में पढ़ा था कि जब भी कोई रासायनिक परिवर्तन होता है उसमें द्रव्यमान संरक्षता नियम लगाया जाता है, अर्थात ये जितने भी यहाँ पर आपको तत्व दिख रहे हैं उनकी संख्या बराबर होनी चाहिए। उस द्रव्यमान संरक्षता को सिद्ध करने के लिए हमें इसे संतुलित करना पड़ता है। अभी जो समीकरण लिखा गया है ये कैसा है, इस समीकरण को हम कहेंगे असंतुलित। कैसा समीकरण है ये? असंतुलित रासायनिक समीकरण। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर देखो बाईं ओर जो अभिकारक लिखे हैं उसमें ऑक्सीजन ओ दो है, यहाँ ओ एक है, ठीक है। तो इसको संतुलित कब कर, कैसे करना है, ये सभी जितने भी तत्व हैं उनकी संख्या दोनों तरफ, रासायनिक समीकरण के दोनों तरफ, यानी अभिकारक में, अभिकारक में और उत्पाद में एक समान होनी चाहिए। तो कैसे करेंगे, यहाँ ऑक्सीजन दो है तो यहाँ दो यहाँ कभी नहीं लगाया जाता, ध्यान रहिए यहाँ दो नहीं लगाना है आपने, इसके पीछे दो लिखना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक समस्या आ गई, अगर दो लिखा यहाँ पर तो दो तो एम जी का भी है और ओ का भी है, तो एम ओ को तो दो किया हमने, साथ ही एम जी भी दो हो गया, इसलिए हम क्या करेंगे, एम जी से पहले भी दो लिखेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर आप देखेंगे कि एम जी यहाँ पर भी दो हैं, यहाँ पर भी दो हैं, ओ यहाँ पर भी दो हैं, यहाँ पर भी दो हैं। तो इस प्रकार से जब सभी तत्वों के मैग्नीशियम तत्व, ऑक्सीजन तत्व, इन यहाँ दो ही तत्व हैं, तो जितने भी तत्व हों उनके परमाणु दोनों तरफ समान हों तो समीकरण कैसा हो जाता है, संतुलित। तब सम कैसा हो जाता है, ये समीकरण संतुलित हो जाता है। देखिए अब यहाँ पर मैग्नीशियम तत्व के परमाणु दो हैं, ओ के परमाणु दो हैं, यहाँ भी दो हैं, एम जी के भी दो हैं, ओ के भी दो हैं। तो संतुलित रासायनिक समीकरण इसे कहते हैं। देखिए तो क्या कहेंगे, जिस समीकरण में सभी तत्वों के परमाणुओं की संख्या समीकरण के दोनों ओर समान हो, ठीक है, कैसे लिखेंगे, जिस समीकरण में सभी तत्वों के परमाणुओं की संख्या समीकरण के दोनों ओर समान हो उसे संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। संतुलन बना है दोनों तरफ, ठीक है, दोनों तरफ संतुलन बना है, इसलिए हम इसको संतुलित रासायनिक समीकरण कहें। अब किसी रासायनिक समीकरण को क्यों संतुलित किया जाता है, ताकि द्रव्यमान संरक्षता नियम, क्यों क्या करते हैं, ताकि द्रव्यमान संरक्षता नियम को सिद्ध किया जा सके, ठीक है, जो हमने नाइन्थ में पढ़ा था।
तो देखिए इस पैराग्राफ में क्या लिखा है आपकी बुक में, द्रव, आपको द्रव्यमान के संरक्षणता का नियम स्मरण होगा जिसका आपने नवीं कक्षा में अध्ययन किया था। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का ना तो निर्माण होता है ना ही विनाश, ऐसा कुछ हमने नाइन्थ में पढ़ा था। अर्थात किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के उत्पाद तत्वों का कुल द्रव्यमान अभिकारक तत्वों के कुल द्रव्यमान के बराबर होता है। तो उत्पाद में जो तत्व हैं उनका द्रव्यमान और अभिकारक के तत्वों का कुल द्रव्यमान एक समान रहता है, ये याद रखना है आपने। दूसरे शब्दों में हम क्या कहेंगे, रासायनिक अभिक्रिया के पहले एवं उसके पश्चात प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या समान होती है, ऐसा भी बोल सकते हैं। द्रव्यमान से ले लो चाहे परमाणु की संख्या से ले लो, ठीक है, तो परमाणु की संख्या बराबर होगी तो द्रव्यमान भी बराबर होगा, ठीक है। तो अभिक्रिया से पहले और पश्चात में तत्वों के परमाणु की संख्या समान रहती है, इसलिए हमें कंकाली समीकरण को संतुलित करना आवश्यक हो जाता है। जो असंतुलित था उसको हमने क्या नाम दिया है, कंकाली समीकरण। कंकाली समीकरण को संतुलित करना जरूरी है। कैसे कैसे संतुलित करेंगे, यहाँ पर ये आपको दे रखा है। जो भी ये एक अभिक्रिया लिखी है, रासायनिक अभिक्रिया जिंक की सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ जो हमने की थी, जिसमें हाइड्रोजन गैस निकली थी, तो क्या-क्या बनता है। देखो यहाँ ये अभिकारक हैं, ये उत्पाद हैं, ठीक है। तो देखिए उस अभिक्रिया को कर लेते हैं। हमने क्या किया, हमने जिंक धातु ली है और जिंक धातु को किसमें डाला है, सल्फ्यूरिक अम्ल में। ये मैंने क्या लिखे, जो पहले चीज़ें ली जिनके बीच अभिक्रिया होगी इनको क्या कहते हैं, अभिकारक, ठीक है। ये हैं हमारे पास अभिकारक, दो हैं तो इसलिए इनके बीच प्लस का निशान लगाया है। इनकी अभिक्रिया हुई तो एरो का निशान लगाया है मैंने। अब क्या बनेगा, अब हमारे पास बनेगा जिंक सल्फेट। जिंक सल्फेट बन गया और कौन सी गैस निकली, हाइड्रोजन। तो ये बाद में बने, इनको क्या कहेंगे हम, उत्पाद। तो ये जो उत्पाद हैं यहाँ पर देखो दो से दो हैं, तो क्योंकि यहाँ उत्पाद दो हैं इसलिए इनके बीच में भी मैंने क्या लगाया है, प्लस, प्लस का निशान लगाया है। तो ये हमारे पास रासायनिक समीकरण को लिखा हुआ है। यहाँ पर हम देखेंगे सभी तत्वों को लिखेंगे, क्या क्या है, जेड एन है, हाइड्रोजन है, सल्फर है, ऑक्सीजन है। यहाँ भी जेड एन, एस, ओ और एच, ठीक है। कौन कौन से अभिकारक हैं, ये कौन कौन से हैं, Z N, H, S and O. अब ये लिख दिए सारे तत्व मैंने। यहाँ पर लिखूंगा मैं जो अभिकारकों में इनकी संख्या है, अभिकारक में संख्या, और फिर उनके आगे लिखूँगा उत्पाद में संख्या। तो देखते हैं अभी हमारे पास Zn कितना है, यहाँ पर है Zn एक, अभिकारक में Zn कितना है एक, हाइड्रोजन कितने हैं देखो दो लगा है यहाँ पे तो लिखूँगा दो, सल्फर कितना है एक, O कितना है चार लगा है इसके साथ चार। यहाँ पे करेंगे उत्पाद में Zn कितना है एक, बराबर हैं दोनों, सल्फर कितना है, सल्फर यहाँ भी एक है और यहाँ भी एक था, ठीक है। हाइड्रोजन यहाँ दो हैं, पहले इसको पूरा कर लेते हैं, तो ये भी बराबर बराबर है। ऑक्सीजन देखो यहाँ ओ फोर है तो यहाँ चार है, तो ये तो जितनी संख्या अभिकारक में है सभी तत्वों की उतनी ही उत्पाद में भी दिख रही है हमें, यानी ये समीकरण पहले से ही कैसा है, संतुलित। तो इसको अब संतुलित करने की जरूरत नहीं है, पहले से ही संतुलित है, ठीक है। देखो अपनी बुक में यहाँ पर क्या किया है, सभी तत्व लिखे हैं, यहाँ पर सभी तत्वों को लिख दिया है मैंने। यहाँ अभिकारकों में लेफ्ट हैंड साइड में बाईं ओर जिंक एक है, हाइड्रोजन दो है, सल्फर एक है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन चार है। ये देखो जिंक एक, हाइड्रोजन दो, ये जिंक एक, हाइड्रोजन दो, सल्फर एक, ऑक्सीजन चार, ठीक है। और वैसे उतनी ही संख्या उत्पाद में भी है इनकी, यहाँ पर देखो उत्पाद में तो ये बराबर हैं, ये सब बराबर हैं, तो ये पहले से ही संतुलित है, ठीक है। अगर हम दूसरा एक और उदाहरण लें, आयरन को हमने जल में डाला है, आयरन को जल में डाला, एफ ई होता है आयरन, एच टू होता है जल, तो दो अभिकारक हैं और ये उत्पाद हैं, बीच में तीर का निशान है। तो हम देखेंगे यहाँ पर एफ ई एक है, यहाँ पर एफ ई तीन है, तो अभिकारक में एफ ई एक है और एफ ई उत्पाद में तीन है, हाइड्रोजन यहाँ दो है, यहाँ दो है। ऑक्सीजन को भी देखो एक है, लेकिन उत्पाद में तो इनकी संख्या चार है, ठीक है। तो इसका मतलब ये असंतुलित है, संख्या बराबर नहीं है। ये बना दिया हमने, सबसे पहले बॉक्स बना दिए, उसके बाद हमने वैसे ही किया जैसे पहले किया था। आयरन की संख्या लिखी अभिकारक में, हाइड्रोजन की लिखी, ऑक्सीजन की लिखी, तीन ही तत्व हैं हमारे पास, इनके परमाणु की संख्या लिख दी। उत्पादों में देखेंगे तो एफ ई थ्री था, एफ ई थ्री है, हाइड्रोजन दो है, ऐसा ही है ना, एफ ई थ्री है, ये देखो एफ ई थ्री है और हाइड्रोजन दो है और ऑक्सीजन अब चार है, तो हमने उत्पाद में उसी तरह से लिख दिया और ऑक्सीजन चार है लिख दिए, ये संख्याएँ लिख दी। अब यहाँ पर संख्या कुछ और है, यहाँ पर संख्या कुछ और है, तो इसका मतलब ये कंकाली समीकरण है, हमें इसे बराबर करना पड़ेगा। तो अगले चरण में हम देखो क्या लिखा है यहाँ पे, सुविधा, सुविधा के लिए सबसे अधिक परमाणु वाले यौगिक को पहले संतुलित कीजिए। तो सबसे अधिक परमाणु वाला यौगिक कौन सा है, यहाँ पर ये वाला यौगिक जिसमें सबसे अधिक परमाणु हैं, कितने परमाणु हैं? चार और तीन, सात। यहाँ बाकी कोई भी यौगिक ऐसा नहीं है जिसमें सात परमाणु हो। इसमें तीन है, दो हाइड्रोजन के, एक ऑक्सीजन का, इसमें एक ही है, इसमें हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, लेकिन इसमें सबसे अधिक परमाणु हैं आयरन के तीन, ऑक्सीजन के चार, सात परमाणु। इसलिए स्टार्ट हम कहाँ से करेंगे? यहाँ से। तो सबसे पहले हम इस, इसमें देखेंगे और क्या कहा है हमें करने को, उस यौगिक में सबसे अधिक परमाणु वाले तत्व को चुनिए। तो इसमें ये जो F E three O four था, इसमें भी हमने वो परमाणु देख, वो तत्व देखना है जिसमें अधिक परमाणु, आयरन के तीन है, ऑक्सीजन के चार। तो ऑक्सीजन को लेंगे सबसे पहले, तो यहाँ पर लिख देंगे ऑक्सीजन के परमाणु, ऑक्सीजन के परमाणु। अभिकारकों में है एक और उत्पाद में है तीन, ए सॉरी चार, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको चार करने के लिए चार से गुणा कर देंगे, ठीक है। और यहाँ तो पहले से ही चार था, तो ये चार हो जाएगा। देखो कैसे करना है इसको, देखो यहाँ ध्यान से, यहाँ पर ऑक्सीजन ये है एक है, यहाँ पर ऑक्सीजन चार है, तो यहाँ ऑक्सीजन को चार बनाने के लिए तो देखो कैसे करना है हमने, इसको लिया, यहाँ पर ऑक्सीजन इसमें चार है, इसमें एक है, तो इसको बराबर करना है। तो सबसे पहले इसको चार यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर नहीं कर देना चार, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। फार्मूला नहीं चेंज करना आप लोगों ने, पीछे लगाना है, फार्मूले के पीछे लगाना है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है फिर से देखेंगे तो यहाँ पर एक संख्या और बढ़ रही है। ऑक्सीजन तो चार कर दिया मैंने, इधर भी ऑक्सीजन चार है, तो ऑक्सीजन तो बैलेंस्ड है, लेकिन यहाँ हाइड्रोजन को देखो, अब हाइड्रोजन यहाँ दो और चार दूनी आठ हो जाती हैं, अभिकारक में आठ हो जाती हैं और उत्पाद में दो रह जाती हैं। तो इसको भी आठ करना है तो क्या करना पड़ेगा, गुणा चार करना पड़ेगा उत्पाद में हाइड्रोजन को। तो उत्पाद में जो ये हाइड्रोजन है इसके साथ मुझे चार लगाना पड़ेगा यहाँ, ठीक है। तो ये बैलेंस हो गया, ये भी आठ हो गए, ये आठ हो गए, ऑक्सीजन चार हो गए, यहाँ भी ऑक्सीजन चार है। अब लेंगे आयरन को, एफ ई, एफ ई यहाँ पर है एक, अभिकारक में है, देखो अभिकारक में ये एक है और यहाँ पर तीन है, तो क्या करना पड़ेगा मुझे, इधर तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो तीन हम यहाँ लिखेंगे यहाँ, ठीक है। इसको थोड़ा करेक्ट कर देता हूँ मैं, यहाँ क्या करेंगे हम, थ्री एफ ई, ठीक है, तो तीन बन गया। अब आयरन भी तीन हो गया, ऑक्सीजन यहाँ पर चार हो गया है और यहाँ भी चार हो गया है, और ये बैलेंस हो गया सब यहाँ पर, ठीक है, और ये भी आठ हो गया है।
तो इस तरह से केमिकल रिएक्शंस को, केमिकल इक्वेशंस को आपने बैलेंस करना है, ज़रूरी है बैलेंस करना। इसे हम कहेंगे संतुलन। तो ये संतुलित हो गया रासायनिक समीकरण, बैलेंस्ड रासायनिक समीकरण। ये जो ऊपर हमने लिखा है ये बैलेंस्ड है, ठीक है। तो इसको करेक्ट कैसे लिखना है हमने, देखो सही क्या था इसका, थ्री एफ ई, ठीक है, three F E plus four H two O और एरो उत्पाद क्या बनेगा, F E three O four plus four H two. ये हमारे पास जो समीकरण है ये है हमारे पास संतुलित रासायनिक समीकरण।
अब यहाँ पर हमने इस समीकरण में भौतिक अवस्थाओं के संकेत भी लिखने हैं। कैसे? ये जो हमने अभी समीकरण लिखा, अच्छा इस समीकरण को हिट एंड ट्रायल विधि भी कहते हैं, ठीक है, ये याद रखना है आपने, हिट एंड ट्रायल मेथड है ये जो अभी हमने किया है। और इसमें भौतिक अवस्थाओं को कैसे लिखा जाता है, आपको पता है आयरन जो है वो ठोस अवस्था में है, ठोस के लिए हम एस का प्रयोग करते हैं, और जल द्रव अवस्था में होता है, लेकिन आयरन कभी भी जल के साथ अभिक्रिया नहीं करता, इसको हम स्टीम के साथ अभिक्रित करवाते हैं, ठीक है। तो ये एच टू ओ जो है ये गैसीय अवस्था में है, ठीक है, तो ये स्टीम है, ये ध्यान रहे, ये स्टीम है। तो यहाँ पर स्टीम के लिए, यानी स्टीम क्या है, एक गैस है, तो एच टू ओ के लिए जी का प्रयोग करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ आगे लिखा हुआ है, उसके साथ बताता हूँ आपको। आयरन सॉलिड है तो एस लिखा है, और एच टू ओ जो है वो गैस अवस्था में है, जी, ठीक है। स्टीम के साथ हमने यहाँ अभिक्रिया करवाई है, तो यहाँ पर फिर से आयरन ऑक्साइड जो है ये सॉलिड फॉर्म में बना है, ये अगेन एक सॉलिड फॉर्म में है और उसमें गैस निकल रही है हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन एक गैस है, तो इसके लिए जी का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आपको दिया है कि जो आपका गैस, द्रव, जलीय तथा ठोस अवस्थाएं हैं उसके लिए जी, एल, ए क्यू और एस यूज़ करते हैं। अगर हमने कोई विलयन लिया है तो विलयन के लिए ए क्यू यूज़ किया जाता है, ए क्यू, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपने यहाँ पे।
तो ये सीखना है आपने अच्छे से, और, और भी समीकरणों को संतुलन करने का प्रयास करो, नहीं आएगा संतुलित करने तो आपने पूछ लेना है, ठीक है। ये आप यहाँ पर देखो, ये कुछ समीकरण आपको लिखे हुए हैं आपकी बुक में, इनके समीकरण लिखो और उनको बैलेंस करो। निम्नलिखित रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण आपने लिखना है। ये प्रश्न जो हमने पहले कर लिया है इसको आपने करना है। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन और हाइड्रोजन क्लोराइड। हाइड्रोजन होता है H two plus C L two और इससे बना H C L, hydrogen chloride. इसको बैलेंस करना है, ठीक है। हाइड्रोजन दो हैं, क्लोरीन दो हैं, यहाँ एक एक है तो सिंपल पीछे दो लगा दो, हाइड्रोजन भी दो हो गया, क्लोरीन भी दो हो गया, ठीक है। तो बैलेंस तो बैलेंस हो गया बाद में, ये तो इजी था। बाकियों को भी करना है। बेरियम क्लोराइड, बेरियम क्लोराइड का फार्मूला है B A C L two plus aluminium sulphate, A L two S O four और ये बनेगा थ्राइस। और इससे क्या बना है, ये यहाँ पर लिखा है, देखो बना है बेरियम सल्फेट और एल्यूमिनियम क्लोराइड। बेरियम सल्फेट होता है B A S O four और एल्यूमिनियम क्लोराइड होता है A L C L three, ठीक है। ये फार्मूले कैसे बने हैं ये हमने नाइन्थ में सीखे हैं। तो ये संतुलित करने हैं। उसके बाद तीसरा जो है सोडियम और जल की, ये सोडियम होता है एन ए और जल होता है हमारे पास एच टू ओ और ये बनाता है हमारे पास sodium hydroxide N A O H plus hydrogen होता है एच टू और इनको बैलेंस करना है। ये मेरे ख्याल से पहले ही नहीं, नहीं बैलेंस नहीं है, इसमें दो हाइड्रोजन एक ये तीन हाइड्रोजन है, यहाँ दो हैं, इसको भी बैलेंस करने का आपने प्रयास करना है, ठीक है। ओके।